प्रशासन के दावे की पोल खोलता वीडियो आया सामने। माधवनगर अस्पताल में फर्श पर लेटाकर दी जा रही है ऑक्सीजन। कोई कुर्सी पर बैठकर तो कोई लेटकर अपने जीवन से संघर्ष कर रहा है। उज्जैन प्रशासन की पोल खोलता वीडियो देखिए, जहां माधवनगर कोविड अस्पताल में बड़ी संख्या में सांस लेने की परेशानी के चलते कई मरीजों को ओपीडी में ही भर्ती कर फर्श पर लेटा दिया गया और उन्हें वहीं पर ऑक्सीजन लगा दी गई। ऐसे एक दो नहीं कुल छह मरीज हैं जिनको ऑक्सीजन ओपीडी में दी जा रही है, जिसमें से एक को कुर्सी तो बाकी चार को फर्श पर लेटाकर ही इलाज किया जा रहा है। अब ये हाल संभाग के माधवनगर अस्पताल में उस वक्त का है जब कल ही उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने माधवनगर अस्पताल का निरीक्षण किया था और सभी सुविधा देने के दावे किए थे। हालांकि इस मामले में वहां बैठे डॉक्टर ने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया है। ये वही अस्पताल है जहां ऑक्सीजन की कमी के चलते कुछ मरीजों की मौत की खबर सामने आई थी। ये सिस्टम का फेलियर है। कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ते जा रहा है। आज ही उज्जैन में संक्रमितों के सारे आंकड़े ध्वस्त हो गए हैं और बीती रात आए बुलेटिन में 317 कोरोना संक्रमित मरीज मिले। इसके बावजूद भी जिम्मेदार लाख दावे कर रहे हैं कि अस्पतालों में न तो बेड और न ही ऑक्सीजन की कमी होने दी जाएगी, लेकिन माधवनगर अस्पताल के कोरोना वार्ड सभी फुल हो चुके हैं। अस्पतालों में कहीं भी जगह नहीं है। ओपीडी में छह मरीजों को भर्ती कर लिया गया है, जबकि माधवनगर अस्पताल में पहले से ही 135 मरीज भर्ती हैं। बड़ा सवाल यह है कि दावे लगातार धरातल पर हैं, जैसे कि इन मरीजों को भी फर्श पर पटक दिया गया। ओपीडी में संक्रमितों का इलाज बड़ी लापरवाही से किया जा रहा है। किसी भी अस्पताल का ओपीडी वो जगह होती है जहां बाहर के मरीजों को डॉक्टर देखते हैं। माधवनगर अस्पताल में भी रोजाना ओपीडी में करीब 200 मरीज सर्दी खांसी के आ रहे हैं। ऐसे में कुछ कोरोना संक्रमित भी हो सकते हैं और कुछ नहीं भी, लेकिन ओपीडी में जिन छह मरीजों को भर्ती किया गया है उनकी जांच रिपोर्ट अभी नहीं आई है, लेकिन वे कोरोना संक्रमित भी हो सकते हैं। ऐसे में ओपीडी में अपने आप को दिखाने आ रहे मरीजों को खतरा हो सकता है। इस पूरे मामले में अभी तक किसी भी अधिकारी ने बात नहीं की है।